Hello guys welcome to my channel Tarun sir. So guys आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को जावा में array में से मैक्सिमम फाइंड आउट करने का प्रोग्राम जो है वो बनाना सिखाऊँगा। सो गाइज़ आइए स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करता हूँ इसको स्टार्ट करने से पहले कि आपको जावा के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है लाइक array को डिक्लेयर कैसे करना है हमें, उसे मेमोरी किस तरह से देनी है, लूप्स वगैरह क्या है, if else क्या है, ये आते होंगे। अगर ये नहीं आते हैं तो इस प्रोग्राम को समझने से पहले आप लोग प्लीज़ इस कॉन्सेप्ट को, इन जो मैंने कॉन्सेप्ट्स का नाम लिया है, इन कॉन्सेप्ट्स को ज़रूर क्लियर करें। So guys let's start. Java folder पे मैंने राइट क्लिक किया, एक न्यू फाइल यहाँ क्रिएट कर दी एंड इसे मैंने सेव कर दिया है maximum in array dot Java नाम से। फाइन गाइज, सबसे पहले यहाँ पे मैंने इंपोर्ट कर लिया java dot util dot scanner को, ताकि हम इनपुट जो है वो ले सकें। बेसिकली फॉन्ट थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, इसे कम कर देता हूँ मैं थोड़ा। फाइन, ये ठीक रहेगा। नाउ हम लोगों ने क्लास क्रिएट करी मैक्सिमम इन array. इसमें हमने मेन मेथड जो है वो जनरेट कर लिया, public static void main. Main function हमें पता है स्ट्रिंग टाइप के एक array को एज ए पैरामीटर लेता है, एज ए आर्ग्यूमेंट लेता है। नाउ हमने स्कैनर का सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट बनाया एंड इस स्कैनर ऑब्जेक्ट को मेमोरी देने का काम किया। फाइन गाइस, इसके बाद हम एक साइज वेरिएबल ले लेते हैं जिसमें हम array का साइज इनपुट लेंगे। सो, इसके लिए मैंने यूज़र को पहले मैसेज दिया, मैसेज दे दिया हमने एंटर साइज ऑफ array. आप बिना इनपुट लिए भी कर सकते थे ये काम, लेकिन उसमें array का जो साइज है वो फिक्स हो जाता। Now K B dot next int, इससे जो साइज वेरिएबल है उसमें वैल्यू इनपुट हो जाएगी। फाइन गाइस, नाउ इसके बाद हम क्या करते हैं, जो array है उसका रेफरेंस डिक्लेयर करते हैं, A R R equal to new int and इसे साइज एलिमेंट्स की हमने मेमोरी दे दी। अब सबसे पहले हमें वैल्यूज इनपुट लेनी है, तो हमने यूज़ किया system dot out dot print L N enter Size values in array. Now हमने एक लूप सेटअप कर दिया। Integer i equals to zero से i less than A R R dot length length property को यूज़ करना एक अच्छी चीज़ है हमेशा। ये हमें क्या देती है? Array का साइज़ देती है, राइट। और यहाँ हमने क्या करा, A R R I equal to K B dot next, इससे पूरे array में वैल्यूज इनपुट करवा दी। नाउ सबसे पहले हमने इंटीजर मैक्स एक वेरिएबल बनाया और इसमें array के जीरोथ इंडेक्स की वैल्यू को स्टोर कर दिया। तो जो भी फर्स्ट वैल्यू है array में, जो भी हम इनपुट देंगे एग्जीक्यूशन टाइम पे, वो मैक्सिमम में स्टोर हो जाएगी। नाउ इसके बाद हमें मैक्सिमम फाइंड आउट करना है। हमने एक फॉर ईच लूप सेटअप किया, int n colon A R R. तो एन में क्या होता रहेगा बच्चों, ए आर आर से एक एक वैल्यू अपने आप फैच होती रहेगी फॉर ईच लूप के कारण। नाउ इसमें हमने लगाया इफ, चेक करा एन अगर बड़ा है मैक्स से, सो मैक्स बराबर हमने असाइन क्या कर दिया एन। ठीक है गाइस, लूप के बाद हमने प्रिंट करा दिया maximum is and max की वैल्यू। एक बार इसे कंपाइल एंड रन कर लें हम लोग, उसके बाद में मैं आपको इसका जो लॉजिक है वो एक बार एक्सप्लेन कर दूँगा अच्छे से। सो, रन करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए हम लोगों ने यहाँ राइट क्लिक किया, ओपन कंटेनिंग फोल्डर। नाउ ये फोल्डर ओपन हुआ, यहाँ जाकर के सिंपली हमने टाइप किया C M D, Java command prompt open हो गया हमारे लिए, Java C maximum in array, मैंने टैब दबाया मैक्स टाइप करके, ऑटो कंप्लीट हो गया नाम। ये डॉस का फीचर है बेसिकली एक। कंपाइल कर लेते हैं, अगर कुछ एरर होगी तो एरर आएगी, कोई एरर नहीं है। अब इसे एग्जीक्यूट कर लेते हैं। एग्जीक्यूट करते समय हमें क्लास का नाम देना होता है जावा कमांड के बाद, और डॉट जावा नहीं लिखते। नाउ साइज मैंने दे दिया यहाँ पे सपोज array का four hundred two zero five twenty three one zero nine. Fine guys, maximum is two zero five. Result ठीक आ रहा है हमारा। अभी इसको एक बार मैं आपको लॉजिक को जो है वो एक्सप्लेन कर देता हूँ। सो, मुझे डायग्राम बनाना होगा तो मैं पेंट ब्रश ओपन कर रहा हूँ, इसको बड़ा कर लेते हैं पूरा एंड थोड़ा सा साइड बाय साइड हमारे प्रोग्राम्स को रखते हैं हम लोग। सो, ये हमारा कोड है, ये हमारी पेंट ब्रश विंडो है। देखिए सबसे पहले हमने एक साइज वेरिएबल बनाया, राइट। सो ये साइज जो वेरिएबल है ये हम बना देते हैं यहाँ पे, ये हमारा साइज वेरिएबल बन गया।
फाइन गाइस इसके बाद देखिए नेक्स्ट स्टेटमेंट में हमने क्या करा, यूजर को मैसेज दिया enter size of array, then size में वैल्यू ली। सपोज हमने साइज में जो वैल्यू ली that is 4, जो अभी हमने लिया है वही कर लेते हैं, जो एग्जीक्यूट किया उसी के अकॉर्डिंग। किसी और वैल्यू के लिए अगर आपको कोई डाउट आए तो आप मेरे से इस वीडियो पर कमेंट करके पूछ लीजिएगा, that is not an issue. Now हमने एक A R R reference declare किया और उसे मेमोरी दी न्यू इंट साइज की। तो सबसे पहले हमारा जो रेफरेंस है मेमोरी में, ये रेफरेंस बन गया A R R basically, this is A R R, and इसे हमने न्यू इंट साइज से मेमोरी दी, यानी चार एलिमेंट की इसको मेमोरी मिल रही है। सो, ये चार एलिमेंट का बेसिकली एक array बन गया हमारे पास में। ये ए आर आर ज़ीरो हो जाएगा, ये ए आर आर वन हो जाएगा, ये ए आर आर टू और ये ए आर आर थ्री। नाम भी दे देते हैं इन्हें। ये क्या बन गया हमारे पास, ए आर आर ज़ीरो, ये बन गया हमारे पास में ए आर आर वन, ये बन गया ए आर आर टू और ये लास्ट वाला है ए आर आर थ्री। ठीक है गाइस, फाइन। इसके बाद हमने क्या करा, यूजर को मैसेज दिया एंटर साइज वैल्यूज, तो स्क्रीन पे हमारा मैसेज प्रिंट हो गया enter four values in array. Then हमने लूप सेटअप कर दिया आई बराबर जीरो से I less than A R R dot length. I की वैल्यू पहली बार क्या है भाई, जीरो है, तो ए आर आर जीरो पर क्या हुआ, हमने वैल्यू इनपुट दे दी। तो ए आर आर जीरो पर हमने इनपुट दे दिया। सपोज अभी क्या इनपुट दिया था वही ले लेते हैं हम लोग एक बार। सो हमने दिया था सौ, तो ए आर आर जीरो पे आ गया हमारे पास में सौ। फिर उसके बाद में आई प्लस प्लस हुआ, आई की वैल्यू बढ़ के वन, इस बार इनपुट हुआ वन पे, इस बार इनपुट दिया दो सौ पाँच, तो दो सौ पाँच आ गया ए आर आर वन पे। फिर हमने इनपुट दिया था तेईस, तो तेईस आ गया। फिर हमने दिया था एक सौ नौ, तो एक सौ नौ इनपुट हो गया। ठीक है गाइस, नाउ ये इनपुट वाला लूप कंप्लीट हुआ। देन मैक्स हमने वेरिएबल बनाया, उसमें ए आर आर जीरो को स्टोर किया है, राइट। सो ये हमारे पास में मैक्स वेरिएबल क्रिएट हुआ भाई, नाम क्या है इसका, मैक्स। किस वैल्यू को हम स्टोर कर रहे हैं भाई, इसमें हम स्टोर कर रहे हैं ए आर आर जीरो की वैल्यू को, right. So A R R zero में क्या पड़ा है, सौ। दैट मीन्स मैक्स में कितना आ गया हमारे पास, सौ। सो मैक्स की वैल्यू कितनी हो गई, one hundred. Fine guys. Then हमने फॉर ईच लूप सेटअप किया, एन में ए आर आर से एक एक वैल्यू आ रही है। सो एन वेरिएबल बना देते हैं सबसे पहले हम।
ये हमारे पास बन गया एन वेरिएबल। फाइन इसमें ए आर आर से एक एक करके वैल्यू आ रही है। सो, इसमें होगा क्या भाई? इसमें सबसे पहले जो हंड्रेड है वो एन में आकर के स्टोर होगा। सो, एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास में? वन हंड्रेड फाइन यहाँ पर चेक होगा एन बड़ा है क्या मैक्स से। ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी क्योंकि एन में ऑलरेडी सौ पड़ा है। फिर क्या होगा? फिर से एन कॉलन ए आर आर लिखा है यानी ए आर आर की जो नेक्स्ट वैल्यू है ए आर आर वन की जो वैल्यू है वो एन में आकर के स्टोर होगी। सो दिस टाइम जो एन है इसमें सौ की बजाय देखिएगा इसमें सौ की बजाय क्या आ जाएगा हमारे पास? यहाँ से सौ हट गया ए आर आर वन की वैल्यू आएगी right so A R R one की वैल्यू क्या है? दो सौ पाँच। ये आकर के स्टोर हो रही है कहाँ? एन में। सो एन में इस बार कितना आ गया हमारे पास? टू ज़ीरो फाइव अब लूप के अंदर आए, यहाँ पे चेक हुआ एन बड़ा है क्या मैक्स से? ये कंडीशन ट्रू है तो मैक्स में क्या आ गई? एन की वैल्यू। सो, हमारे पास जो हंड्रेड पड़ा था इस मैक्स वेरिएबल में, इसकी बजाय ये तो हट गया यहाँ से, इसकी बजाय कितना आ गया हमारे पास? Two zero five. Fine guys फिर नेक्स्ट टाइम एन में ए आर आर से वैल्यू आएगी, इस बार ए आर आर टू की वैल्यू एन में आ जाएगी। That means यहाँ पर क्या आ जाएगा बेसिकली ए आर आर टू का मान जो कितना है ट्वेंटी थ्री। सो ये एन में आया तो टू ज़ीरो फाइव एन से हट गया है। अभी यहाँ क्या बचा है हमारे लिए? ट्वेंटी थ्री बचा है। फाइन देन लूप के अंदर इफ में गया, चेक हुआ एन बड़ा है क्या मैक्स से? ये कंडीशन फॉल्स है तो मैक्स अपडेट नहीं हुआ, मैक्स में स्टिल कितना पड़ा है? टू ज़ीरो फाइव। उसके बाद फिर से लूप चला, एन में नेक्स्ट वैल्यू आ जाएगी ए आर आर की, तो ए आर आर थ्री का मान आएगा। दैट मीन्स यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई हमारे पास में, जो वन ज़ीरो नाइन है यानी ए आर आर थ्री की जो वैल्यू है वो एन में आकर के स्टोर हो रही है इस बार, यानी जो ट्वेंटी थ्री पड़ा था ये रिमूव हो जाएगा यहाँ से। फाइन एंड इसकी जगह पर हमारे पास कितना आ जाएगा? One zero nine. Okay then next step में आएगा कोड में एन बड़ा है क्या मैक्स से? इस बार फिर से कंडीशन फॉल्स है क्योंकि देखिए मैक्स में क्या पड़ा है हमारे पास, यहाँ पेंट ब्रश में जो मैंने डायग्राम बनाया उसमें आप देख सकते हैं मैक्स में पड़ा है टू ज़ीरो फाइव। तो अभी जो एन की वैल्यू एक सौ नौ है ये बड़ी है क्या मैक्स से? नहीं है, तो मैक्स अपडेट नहीं हुआ। फिर से int N A R R loop पे गया। अब ए आर आर में से कोई वैल्यू बची है जो हमारे पास एन में नहीं आई हो? नहीं बची है तो ये लूप खत्म हो जाएगा, लूप से बाहर आएगा, प्रिंट करा देगा मैक्सिमम इज एन मैक्स की वैल्यू को।
तो दोस्तों, ये था हमारे पास जावा में array में से मैक्सिमम निकालने का प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ लॉजिक जो है वो आपको समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट आपको रह जाता है इस लॉजिक में, देन आप वीडियो पर कमेंट करें, मैं डेफिनेटली आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करूँगा। गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और आप इस लॉजिक को समझ पाए तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा आपसे, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स, अपने जूनियर्स के साथ मेरे वीडियोस को, मेरे चैनल को शेयर करें, उन्हें सब्सक्राइब करने के लिए मोटिवेट करें ताकि वो लोग भी प्रोग्रामिंग सीख सकें। गाइज, मैंने मेरे चैनल पे ज्वाइन का ऑप्शन जो है वो एनेबल कर दिया है। ज्वाइन ऑप्शन का यूज़ करके आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और एक्सक्लूसिव अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई प्रोग्राम चाहिए तो वहाँ पे मैं आपको प्रोग्राम जो है वो अलग से प्रोवाइड करवा दूंगा। Once again, thank you, thanks for watching this video. Have a nice day, have fun and enjoy.